Hello friends, welcome to Kiwi Kitchen King. आज हम समा के चावल से ढोकला बनाएंगे। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार आया है। इसे आप ज़रूर बनाइए और इसके लिए हमारे वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना ढोकला बनाना। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमने यहाँ आधी कटोरी साबूदाना लिया है। इसे आधे घंटे पानी में फुला के रख दिया था। अब इसे हम ग्राइंड करेंगे। और एक कटोरी समा के चावल है, इसे भी दो घंटे पानी में फुला के रख दिया था। अब इसे भी दोनों चीज़ को हम ग्राइंड कर लेंगे अलग-अलग। ये समा का चावल हमने ग्राइंड कर लिया है। अब साबूदाना जो ग्राइंड करा था इसमें डाल लेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमने दोनों चीज़ों को मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसमें हम पानी डाल देंगे। आधी कटोरी वाटर ऐड कर लिया है। इसमें हमने दही नहीं डाला है, अगर आप चाहें तो दही ऐड कर सकते हैं। मिक्स हो गया है। अब इसे ढककर 10 मिनट रेस्ट करने रख दे रहे हैं। ये हमने गंजी में एक गिलास पानी डालकर स्टैंड लगाकर रख दिया है मीडियम फ्लेम में 10 मिनट के लिए हीट होने के लिए। अब हम जिसमें ढोकला बनाएंगे उसमें ऑयलिंग कर ले रहे हैं। तो हमने ये बॉक्स ले लिया है, इसमें ऑयल कर लिए हैं। पेस्ट रेडी हो गया। अब इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल लेंगे या फिर स्वाद अनुसार, और आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये पेस्ट रेडी हो गया। अब इसे पैन में डाल लेंगे। ये हम इसे डाल ले रहे हैं पूरा। अब हम इसमें ढोकले का पेस्ट रख देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम में 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख दे रहे हैं। अब हम मूंगफली की चटनी बना रहे हैं। दो बड़े चम्मच मूंगफली ले लिए हैं, थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। अब इसे हम जार में डाल लेंगे। एक चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे। ये हम व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए सेंधा नमक वाली बना रहे हैं, आप सादा नमक भी डाल सकते हैं। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। ये चटनी हमने ग्राइंड कर ली है। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो गैस पर हमने आधी चम्मच ऑयल डालकर चम्मच पर रख दिया है। अब इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और इसको होने देंगे।
जीरा हो गया है। अब इसमें ऐसे डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये चटनी हमारी रेडी हो गई है। ये देखिए, ये ढोकला हमारा दस मिनट में ही कितना अच्छा हो गया है। अब गैस को ऑफ़ करके इसे उतार लेंगे। ढोकले को ठंडा होने के बाद पैन से निकालेंगे। ढोकला जब तक ठंडा हो रहा है, हम शक्कर पानी का घोल बना ले रहे हैं। पैन हमने रख दिया, अब इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे मीडियम फ्लेम पर। इसे हीट होने देंगे। अब इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। दो हरी मिर्च को बीच से कट कर लिया है और आठ दस पत्ती मेथी नीम की। अब इसमें आधी कटोरी पानी डाल देंगे। दो छोटी चम्मच शक्कर मिक्स कर लेंगे। शुगर मेल्ट हो गई है, बघार भी रेडी हो गया। अब गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। हमने इसे निकाल लिया, अब कट कर लेंगे इसे। ये हमने कट कर लिया है, अब इसमें बघार डाल लेंगे ऊपर। ये देखिए, हमारा ढोकला रेडी हो गया है, कितना अच्छा लग रहा है और बहुत ही सॉफ्ट आया है। इसे आप घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे मूंगफली की चटनी के साथ ज़रूर खाइएगा और हमें कमेंट करके बताइए कैसा बना है। Thank you.